असलाम वालेकुम दोस्तों, कुछ बच्पन की याद है बच्पन में एक रुपे के पतंग के पीछे दो किलो मीटर दूर तक भागते थे नजाने कितनी चोटे लगती थी और वो पतंग भी हमें बहुत दोड़ा दी थी आज पता चलता है, दर असल वो पतंग नहीं एक चैलेंज था खुशियों को हासिल करने के लिए दोड़ना पड़ता है क्योंकि खुशिया दुकानों में नहीं मिलती शायद यही जिन्दगी है जब बच्पन था, जवानी एक खाव था जवान हुए, तो बच्पन एक खुब सूरत याद बन गया जब घर में रहते थे, आज़ादी बहुत अच्छी लगती थी आज आज़ादी मिली है, फिर भी घर जाने के ज़दी रहती है कभी होटल में जाना, पिजजा बर्गर खाना पसंद था आज घर पर जाना, और मा के हातों का फाना पसंद रहे इस्कूल में जिन बच्चों के साथ जगडते थी आज उनको ही इंटेरनेट पर तलाश करते रहती है खुशी किसमे होती है, यह आज पता चला बच्पन क्या था, उसका एहसास आज हो रहा हमारे बच्पन की वो अफ़ा है, जो आज भी हमें याद आती है तर्बूज या किसी भी फल का बीज खा लिया, तो पेट में दरक्त उग आएगा टीचर के कुरसी पर बैठने से फेल हो जाओगे चांद पर बुढ़िया चरखा चला रही है बच्पन में सोचते के हम बड़े क्यूं नहीं हो रहे और अब सोचते हैं हम बड़े क्यूं हो गए दोस्तों बाते कैसी लगी, अच्छी लगी तो दौा चाहूंगा असलाम आले